आउज बिल्लाहिमिन शेत्वानित्वजीम बिस्मिल्लाहित्वानित रहीम असलाम लेकुम दोस्तों मैं हूँ मुसीन रजा और आप लोग देख रहे हैं 24 आर 7 टीचर्ज आउनलाइन यूट्यूब चैनल दोस्तों क्लाफ चल रही है हमारी English Comprehension की और आज उस सीरीज का हमारा चौद्वा लेक्चर है मुझे पूरी उमीद है कि आप लोगों को English Comprehension की समझ आ रही होगी दोस्तों आज की क्लाफ शुरू करने पहले हम लोग एक बार ये देख लेते हैं के हमने अपनी पिछली क्लाफ के अंदर क्या पढ़ा था पिछली क्लाफ के अंदर हमने बात की थी reading के हवाले से और हमने देखा था के कैसे हम पांच steps जो है वो फॉलो करते हैं in the reading process उसके बाद हम लोगों ने listing markers को देखा और हमने ये भी देखा के listing markers का जो है हम English comprehension के अंदर कहां पर use करते हैं to make the words and sentences and paragraph दोस्तों मैं ने आखिर के उपर आप लोगों को एक exercise भी दी थी मुझे बहुत सारे बच्चों ने जो है वो messages किये कि फर आप हमें इसका solution भी बताएं तो हम लोग जो है एक बार इसका solution देख लेते हैं कि जो exercise मैंने आप लोगों को दी थी class 13 के अंदर उसका इसमें हमारे पाफ जो पहला sentence था उसके अंदर broadly speaking जो था that is जो है वो हमारे पास list of markers है इसके बाद हमारा जो दूसरा sentence था उसके अंदर at least जो है यह हमारे पास जो है वो markers का word है इसके बाद हमारे पास तीसरा जो sentence था इसके अंदर हमारे पास देखें एंड भी जो है वो list of markers है और इसमें हमारे पास after all भी जो है वो हमारे पास list of markers है difference भी हम इसमें list of markers लेते हैं इसके बाद देखें हमारे पास जो है चौथा sentence है इसके अंदर mean while जो है वो हमारे पास list of markers है इसके बाद हमारे पास next आखरी sentence था इसमें as a result जो है वो हमारे पास list of markers है तो यह दोस्त हमारी exercise का solution हो गया यहां तक तो थी हमारी पिछली class और आख के अंदर in this case यह भी हमारा list of markers है दोस्तों आज की class में जैसे मैंने आपको पहले बताया के हम लोग बात करने वाले हैं inferences के उपर और हम देखेंगे के inferences की importance क्या है in English comprehension और इसके बाद हम देखेंगे के what is the difference between the inferences and assumption और आखिर भी हम एक exercise भी दूंगा मैं आपको और with the help of example म मैं आपको inferences समझाओंगा तो चलिए दोस्तों हम आज की class शुरू करते हैं और सबसे पहले यह देखते हैं कि यह inferences होते क्या है An inference is a conclusion reached on the basis of evidence and reasoning के inferences जो है यह basically a conclusion होता है जो हम evidence के बहाफ पे देते हैं या उसकी कोई ना कोई reasoning होती है An inference is a process to detect that in while using existing information to make the educated guess about a missing piece of information के हमारे पास कोई text दिया गया उसके अंदर कुछ जो information है वो missing है तो हम लोग जह है वो inference के तुरू उस missing information को identify करेंगे उसको guess करेंगे People use inference all the time in the daily life लोग जह है वो daily life के अंदर इन जह है inference का use करते हैं For example, if it is a middle of the winter, अगर winter का मतलब middle है and there is snow on the ground और बरस जह है वो जह मीन पर पढ़ी हो ही है वोन might infer that quote if did it before going outside तो एक बंदा जो है वो यह infer करेगा कि जब भी आप बाहर जाएं तो वो coat पहन कर जाएं As it's likely to be cold क्योंके मौसम जाएं वो बाहर तो सर्द है तो यह हमारे पास एक inference की example है अगली slide पर चलते हैं और देखते हैं कि यह जो inference हैं यह क्यों important होते हैं In English comprehension Making inference is very important part of reading जब भी हम reading करते हैं तो यह inference जो है यह important part होते हैं reading का Writer will often deliberately leave out from information कि जो writer होता है लिखने वाला होता है वो खुद जानभूज कर कुछ जो information है वो छोड़ देता है And require reader to infer what is missing और पिर वो reader से infer करता है पूछता है require करता है कि कौन सी ऐसी information है जो इसके अंदर missing है on the basis of evidence एक शहादत की बुनियार पर This keep audience engaged with the story और यह जो inferences है यह help out यह भी करते हैं कि आपकी जो audience है वो आपकी story के साथ engaged है जैसे मैं आपको lecture दे रहा हूँ तो इसमें inferences का use किया जाता है कुछ information जा है वो missing है और मेरी कोशिश ही होती है कि जो lecture में deliver करूँ तो मेरा जो teaching method है या जो way of teaching है वो बहुत खारे दोस्तों को पफंद है और मैं कोशिश यह करता हूँ कि मेरे जो सुनने वाले हैं मेरे जो reader हैं मेरे जो student हैं वो जो मैं बोल रहा हूँ उसके साथ English रहें ताके उन्हें ज्यादा फे ज्यादा चीवों की understanding और समझ आए और मेरे जितने भी series चल रहे है YouTube के उपर हुस में जो मेरा main focus रहा है वो यही रहा है कि मैं आपको इंगेज कर सकूँ अपनी lectures के साथ और आपको clear understanding दे सकूँ आपके concept build कर सकूँ regarding the topic which we have been discussed in our lectures इसके अंदर आगे inferences में बढ़ते हैं a book where no inferences were required at all would likely to be extremely dull to read अब जिस book के अंदर आपको जो है inferences नहीं मिलेंगे उस book को normally जो हम यह consider करते हैं कि आप extremely dull to read है कि वो बंदा जो पागल है जो उसको पढ़ रहा है या फजूल है when a writer obligize reader to make the inferences they give audience clue as to what is going to happen और फिर जो है वो reader उनको कोई clue देता है कोई hint देता है जैसे आप सो मजले का सोटी है उसमें कोई hints दिये जाते हैं question पूछे जाते हैं या आपको मैं कोई clue देता हूं तो इससे आपको पता चल जाता है कि future में क्या जो है happen होने वाला है तो यह basically importance है आपकी inferences की अब दोस्तों हम देख लेते हैं कि एक चीज़ होती है assumption एक होता है inferences कि इन दोनों के अंदर difference क्या है one important thing that keep in mind to understand the inferences and the assumption both terminologies are different from each other दोनों जो हैं वो एक दूसरे से मुक्तलिफ हैं अगर हम assumption की बात करें assumption are not logically created by existing information and instead seek to provide new information के आपकी जो assumption है वो आपके पास जो existing information है उससे logically create नहीं की जाती बलके new information दी जाती है और इसके अदर आपको जो whole story है वो भी नहीं बताई जाती on the other hand if we are talking about the inferences they are logically conclusion drawn from the given information या existing information के आपको जो existing information दी गई है आप उस में से logically जो है वो conclusion draw करते हैं और in this हम जो है complete जो हमारी whole story होती है उसको complete बताते हैं then the reader draw the conclusion on the basis of the information which we have been provided उसके बिहाग पे जो है वो conclusion draw करता है तो यह basically difference है between the assumption and inferences के assumptions के अंदर हम कोई logically rationale के थूँ जो है कोई conclusion draw नहीं करते लेकिन inferences के अंदर हम जो है rational के साथ जो conclusion draw करते हैं इसके बाद दोस्तों अगली slide पर चलते हैं और यहां पे आपको एक जो है वो फमझ लें poem लिखी हुई नजर आ रही है about the fog the fog comes on the little cat feet वो little cat feet के उपर जो है वो fog off पढ़ती है it seeks looking once harbour and city on silent hunt and then moves on अब इससे related हम से question किये जाते हैं तो पहला the way of fog moves in compare to क्या आपकी जो fog है वो move करती है उसको किस चीज के साथ जो है वो compare किया गया है अब इसमें जो answer आएगा correct the way of cat move के जैसे-जैसे वो जो छोटी बिली है वो move करती है तो उसको पाउं के उपर Joe वो भी move करती है इसको इस चीज के साथ जो cambi air nights इसके बाद जो next question है the poems of fog as dangerous quiet and full of movement तो fog को जह है वो इस poem के अंदर जह है वो show किया गया as a quiet or silent अगर आप इसके अंदर देखें आपकी fourth line on a silent तो यह आपको quiet से जह है वो जह है show किया गया है fog को कि यह silent है, quiet है, peaceful है तो यह हमारे पाफ जो है inferences की एक example आ गए इसके बाद दोस्तों मेरी तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि आप लोग YouTube के उपर ही lecture देखा करें डाउनलोड करके नहीं देखा करें ताके मुझे भी कोई benefit हो और मैं आप लोगों के लिए lecture से record करता रहूँ इसके बाद दोस्तों आज की exercise आपको स्क्रीन के उपर नज़र आ रही है यह वो ही जो है वो poem है जो हमने example के तौर पे आज के lecture में देखी और इसके आगे दो further question है उमीद है आपने write down कर ली होगी और अगली class में इसे solve करके आएं और मुझे आके चेक करवाएं के जी sir हमने यह जो exercise आपने दी थी हमने इसे solve कर लिया है और हमें inference की समझ आ गई है दोस्तों आज की class का जो time है वो खतम हुआ चाता है और एक बार हम जहें देख लेते हैं कि हमने आज की class के अंदर क्या पढ़़ा आज की class के अंदर हमने inference की बात की और inference are different from the assumption और हमने देखा के how much importance of inference in the English comprehension with the help of an example मैंने आपको समझाया के inference क्या होती है दोस्तों आज की class हम यहीं दोए खतम करते हैं और आखित में मैं यहीं कहूंगा कि अगर आपको मेरी वीडियोज अच्छी लग रही हैं तो आप उन्हें like कीजिए अपने दोफ्तों के साथ share करें और comment भी किया करें और मेरा channel 24 hour family teacher for line subscribe कीजिए thank you very much दोस्तों मिलते हैं अगली class में उस वकत तक के लिए अला हाफिज